भाईयो बेनो आपकी ताकत लोक तंत्र की ताकत कितनी मजबूत होती है आपने उसका एसास कराया और उस ताकत का एसास है जो कल सक राम भक्तों पर आज से कटीस वर्थ पहले गोलियां चला रहे थे आज आपकी ताकत के सामने जुके हैं अब लगता है कि अगर कुछ और वर्थ आप इसी प्रकार से ले चले तो अगली कार सेवा के लिए वे और उनकी पूरी खांदान लाइन पर खड़े होते वे दिखाई देंगे आप देखना अगली कार सेवा जब होगी तब गोली नहीं चलेगी तब राम भक्तों पर खिश्न भक्तों पर फुस्कों की वर्था होगी किसी अपरादी और किसी माफ्या की हैस्यत नहीं क्यों सिर उठा करके सडकों पर चल सके धंकी की बात तो दूर वो सडकों पर चल सके और अगर किसी ने दुस्ता हस किया किसी ब्यापारी और निर्दोस नागरिक पर गोली मारने का दुस्ता हस किया तो गोली उस ब्यापारी यार उस नागरिक पर तो नहीं लगी लेकिन उल्टी उसकी च्छाती कोई बेगते वे उसको दूसरे लोग की यात्रा को भी भेज दिया गया भायो बेनो दिकास साथ चार वर्स के तरफ में देखा हुआ और तरफ में एक भी दंगा नहीं हुआ और दंगायों को दहरे पीचे संदोर दूसरे हुआ है और दंगा करोगे वो अपनी साथ पीड़ी का पट्ता निकर दे जाना जो भड़बाई करने रहे थे के तालिबानी मानसिक्ता नहीं स्विकार होनी चाहिए कताई नहीं होनी चाहिए यह मद्दयुक में समाज को ले जाने की कुछ सिच्चेशता है जो पहन और बेटियों के जीवन को पुरी पे नार्किय बनाता है नागरिकों के मौलिक अठिकारों का हनन करता है और जो केवल और केवल एक मजबी जनौन के साथ जीते हैं वे लोग इस तालिबानी कुक्रत्यों का समर्थन कर रहे हैं इसको उत्तर प्रदेश की धर्थी में कतई स्विकार नहीं करेंगे करण कतई हम स्विकार नहीं होने देंगे और जो भी तालिबान का स्वर्थन उत्तर प्रदेश की धर्थी पर करेगा स्वक्ति के साथ उसे निपटने का कारे भी सरकार करेगी जब मजफ़न अगर में दो निर्दोस नौजवान मारे जाते हैं तब लोगों को जाती नजर नहीं आ रही थी जब वहां अपर निर्दोस हिंदों के घर चलाए जा रहे थे तब ये जाती बात की राजनीति करने वाले तब इनको जाती नजर नहीं आ रही थी लेकिन भाईयो बेनो ये धर्म चक्र है इसी के लिए कहा गया है धर्म चक्र पवरतनाया की बात इसी लिए कही गई है ये चक्र तो धर्म का घूमता है ये चक्र ऐसा मोदी जी ने घुमा दिया है जो लोग कल ताक मंदिर जाने में संकोज कर पे थे आज उनका टीका इतना बड़ा लगता है तिलक इतना बड़ा लगाते हैं कि जैसे ये ही सबसे बड़े हिंदू है शेपल बड़ा ब्रॉब को और एप्सटों डाम ब्राओज जाट कर दो जा रखर असाग इंवारा नहीं कर दो लोगना